Hi everyone, welcome to Easy Cooking and Breaking previous recipe में उरड डाल से केसे पोड़ो पिथा बनाते हैं मैंने आपको बताया था लेकिन इस recipe में मैं आपको चाओल से केसे पोड़ो पिथा बनाते हैं बताऊंगी वैसे तो पोड़ो पिथा को different different तरीके से बनाते हैं लेकिन जो traditional पोड़ो पिथा होता है उसको हम चाओल से बनाते हैं तो चले recipe शुरू करते हैं पोड़ो पिथा बनाने के लिए मैंने आप एक bowl में एक cup raw rice ले लिया है आप कोई भी variety का raw rice ले सकते हो राइस को हम अच्छे से clean कर लेंगे और 4-5 घंटे के लिए भीगोने के लिए रख देंगे लगभग 5 घंटे के बाद चाओल अच्छे से soak हो गया है अब उसका सारा पानी drain कर लेंगे और उसको एक mixing jar में transfer कर लेंगे अब हम राइस का एक paste बना लेंगे यहां पर मैं एक heavy bottom बाला प्यान लिया है उसमें मैं सारे paste को transfer कर लेती हूँ इसी प्यान में मैं राइस का paste को cook करूँगी इसलिए मैं directly इसमें सारी चीज का mix कर रही हूँ अब इसमें मैं टेस्ट के according नमक डाल रही हूँ यहां पर 1-2 टीश्पून मैंने इलाइची पाउडर लिया है देट टीश्पून ब्लाक पीपर पाउडर लिया है और यहां पर 2 तैस्ट पता को मैंने टुकडा करके डाल दिया है 1-4 cup chopped coconut 1 टीश्पून grated ginger 2 टेबल स्पून mixed dry fruit और 3-4 cup good डाल के अच्छे से mix कर लेंगे और गूड मेल्ट होने तक अच्छे से mix कर लेंगे अब देखिए गूड बैटर में अच्छे से mix हो गया है अब हम इस बैटर को cook करेंगे अब इमें ग्यास का flame को अन कर दिया है और flame low में ही रखा है बैटर को हम continue stir करते रहेंगे जब तक कि हमारा बैटर जो है वो एकदम ठीक ना हो जाए हमें पूरे प्रोसेस को low flame में ही करेंगे यहां पर देखें बैटर हमारा धीरेदे थीक होना स्टार्ट हो गया है अब इसको हम continue stir करते रहेंगे अब बैटर अच्छे से थीक हो गया है अब इसी टाइम हमें उसमें एक चमस घह डालके अच्छे से mix कर लेंगे अब इसको हम और एक मिनुट पकाएंगे और ग्यास का फ्लेम को बंद कर देंगे यहां पर हमारा पोड़ो पिठा के लिए बैटर बिल्कुल रेडी हो गया है पोड़ो पिठा को बेक करने के लिए मैंने यहां पर एक अलमुनियम का बाउल को घी से ब्रश कर लिया है यहां पर मैंने कुछ साल के पति ले लिया है आपके पास अकर कैले की पति हॉआ पर प्रश कर लिया है आप उसमें हम पहले जो राइस का बेटर बना के रेडी कया था उसका आधा हम बोल में भर देंगे और एक स्पून की मदद से इस अच्छी से प्रेस कर लेंगे उसके उपर हम coconut का स्टपिंग रखके अच्छी से स्प्रेड कर लेंगे coconut स्टपिंग कैसे बनाते हैं मैंने आपको प्रिभेस रेसिपी में सेयर किया था उसका लिंक मैं आपको डेस्क्रिप्शन बक्स में दे दूँगी अब हम बाकी की बैटर को उसके उपर रखके अच्छी से स्प्रेड कर लेंगे और एक स्पून की मदद से उसे प्रेश करके अच्छी से स्मूथ कर लेंगे यहाँ पर गानी सिंग के लिए मैंने कुछ काजू और चौप किया हुआ coconut लिया है आप अपनी मन पसंद कर राइफ्रूर्स ले सकते हो अब हम उसके उपर एक चमस घी डाल देंगे उससे हमारा पिठा को जो फ्लेबर है बहुत अच्छा आता है यहाँ पर मैं एक इदली स्रंड में थोड़ा सा नमक डाल के पांच मिनिट के लिए प्री हिट करने के लिए रख दिया था अब पिठा को हम उसके अंदर रखेंगे और धकन लगा के 45 से एक घंटे तक पेक करेंगे आप यह पिठा को डाइरेक्ट कड़ाई में भी बना सकते हो एक घंटे के बाद देखिए पिठास इसे बेक होके एकदम ब्राउन कलर हो गया है अब हम गयास का फ्लेम को बंद कर देंगे और पिठा को एकदम ठंडा होने के लिए छोड़ देंगे ठंडा होने के बाद हम पिठा को एक प्लेट में निकाल लेंगे यहां पे देखिए हमने जो बेक करने के लिए पत्ते ही उज़ किया थे उसके वज़े से पिठा हमारा बॉल से एकदम एजी ली निकल गया अब हमारा पोड़ पिठा बिल्कुल रेडी हो गया है अब उसको स्लाइस करके एंजोई कर सकते हो अगर ऐसकी मेरी रेसिपी आपको पसंद आए तो प्लीज लाइक शेयर कमेंट ज़रूर करना और इजी कुकिंग एंड बेकिंग को सब्सक्राइब कर लेना पास में जो बेल आइकन ही उसे क्लेक कर लेना ताकि मेरी निव रेसिपी आपलोड की नोटिफिकेशन आपके पहले आजाए थैंक्स बेर वाचिंग